Ba program 3rd semester का ge hindi का unit 1 का जो टॉपिक है वो कंप्लीट कवर करने वाले हैं। तो अगर आप भी 3rd semester में हैं एंड आपके पास भी ge hindi है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं क्या है आपका सिलेबस। तो देखिए, सिलेबस में आपके जो unit 1 है hindi gadhya रुपो का सामान्य parichay तथा विकास, जिसमें आपको कहानी, रेखा चित्र, संस्मरण, निबंध, एकांकी, व्यंग्य, इन सब के बारे में पढ़ना है। तो चलिए जानते हैं इस पूरी यूनिट में आपको क्या-क्या करना है। तो आज इस वीडियो में हम ये कंप्लीट यूनिट कवर करने वाले हैं। तो आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए hindi gadhya की कितनी विधाएँ होती हैं। तो hindi gadhya की जो विधाएँ हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। अगर hindi gadhya की बात करें तो hindi gadhya जो है इसमें, अ, कहानी, उपन्यास, रेखा चित्र, निबंध, संस्मरण, इन सबको इंक्लूड किया गया है hindi gadhya की कैटेगरी में। ठीक है, hindi gadhya की दो विधाएँ होती हैं, प्रमुख विधाएँ तथा गौण या प्रकीर्ण विधाएँ। ठीक है, इनमें से पहला वर्ग जो है प्रमुख विधाओं का, इसमें क्या क्या इंक्लूड किया गया है? इसमें नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी, निबंध तथा आलोचना को इंक्लूड किया गया है। ठीक है, तो प्रमुख विधाओं में क्या क्या शामिल है ये आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में आपके यही क्वेश्चन आ सकता है कि hindi gadhya की विधाएँ जो है उनको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है एंड hindi gadhya की जो विधाएँ हैं उनका विकास कैसे हुआ। तो उसके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि आप ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें ताकि अगर unit 1 में से आपका कोई क्वेश्चन आए तो उसमें आपके मार्क्स ना कटें। ठीक है, तो चलिए जानते हैं प्रमुख विधाएँ। अभी हमने जाना प्रमुख विधाओं में क्या क्या इंक्लूडेड है। नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी, निबंध, इनको प्रमुख विधाएँ कहा जाता है। ठीक है, दूसरा वर्ग जो है वो गौण या प्रकीर्ण गद्य का है, जिसमें जीवनी, आत्मकथा, यात्रा वृत्तांत, मतलब कि कहीं पर आप घूमने गए उसके बारे में आपने सारा वृत्तांत लिख दिया कि वहाँ पर आपने क्या क्या देखा, कैसे आपने सफ़र अपना तय किया, ये सब कुछ, तो ये यात्रा वृत्तांत होता है। ठीक है, गद्य काव्य, संस्मरण, रेखा चित्र, रिपोर्ताज। रिपोर्ताज का मतलब होता है किसी चीज़ पर रिपोर्ट बनाना। ठीक है, डायरी, इंग्लिश में आपने डायरी लेखन किया होगा, डायरी राइटिंग वही है ये। भेंट वार्ता मतलब कि आप किसी से मिले, आपने उनका इंटरव्यू लिया तो आप कॉपी में भी लिखते हैं कि उन्होंने क्या-क्या बताया, क्या-क्या आंसर दिया किस क्वेश्चन का, तो वही होता है भेंट वार्ता, मतलब कि आपने किसी से मुलाकात की, उसको आपने एक्सप्लेन कर दिया।
उसके बाद है पत्र साहित्य, ठीक है। तो इन सब का उल्लेख किसमें किया जाता है? प्रकीर्ण गद्य में, ठीक है। इन सबको प्रकीर्ण गद्य में इंक्लूड किया जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि प्रकीर्ण गद्य में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड की गई है। जैसे प्रकीर्ण गद्य में इंक्लूड किया गया जीवनी, आत्मकथा यानी कि बायोग्राफी, यात्रा वृत्तांत, गद्य काव्य, संस्मरण, रेखाचित्र, रिपोर्ताज, डायरी एंड भेंट वार्ता, ठीक है। इन सबको किसमें इंक्लूड किया गया है? इन सबको इंक्लूड किया गया है प्रकीर्ण गद्य में, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब हम पढ़ेंगे कहानी। कहानी का विकास कैसे हुआ, hindi gadhya में कहानी का क्या महत्व है, ठीक है। तो क्योंकि आपकी ये जो सिलेबस है इसमें देखिए, इसमें गिवन है आपका hindi gadhya रुपो का सामान्य parichay aur vikas. इसमें आपको ये जितनी भी चीज़ें दी गई है, कहानी, रेखा चित्र, संस्मरण, निबंध, एकांकी, व्यंग्य, इन सब के बारे में लिखना है, ठीक है। तो इन सब के बारे में आप कैसे लिखेंगे वही जानेंगे, ठीक है। जो भी हम आपको दिखा रहे हैं आप भी साथ साथ में नोट्स बनाते हुए चलिएगा ताकि एग्ज़ाम टाइम में आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। एग्ज़ाम में अगर आप यही लिख देंगे जो हम दिखा रहे हैं आपको तो आपको अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कहानी के बारे में। जीवन के किसी मार्मिक तथ्य को नाटकीय प्रभाव के साथ व्यक्त करने वाली अपने में पूर्ण कलात्मक गद्य विधा को कहानी कहा जाता है, ठीक है। कहानी जो है ये एक पूर्ण कलात्मक गद्य विधा है। कलात्मक मतलब कि इसमें हम अपनी कला का प्रयोग करके ही कुछ भी किसी भी चीज़ की रचना करते हैं, ठीक है। एंड कहानी जो है ये मेनली काल्पनिक ही होती है, ठीक है, इसलिए इसको कलात्मक भी कहा गया है। जीवन में किसी मार्मिक तथ्य को, मतलब कि आपके जीवन में कोई घटना हुई हो घटित, तो उसमें आप नाटकीय प्रभाव दिखाकर, मतलब कि उसमें कुछ चीज़ें अपने तरफ से ऐड करके उसको कहानी का रूप दे सकते हैं, ठीक है। तो ये जो भी लोग कहानी बनाते हैं ये इसी तरीके से बनाते हैं, उनके जीवन में जो घटना घटित होती है वो उसमें कुछ अलग चीज़ें ऐड करके, मतलब कि उसको नाटकीय प्रभाव देकर, ठीक है, पूर्ण कलात्मक गद्य के रूप में प्रस्तुत कर देते हैं, जिसको कहानी कहा जाता है, ठीक है। तो ये कहानी की डेफिनेशन हो गई। hindi में मौलिक कहानियों का आरंभ सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन के बाद हुआ। तो अगर हम hindi में देखें तो hindi में कहानियों की शुरुआत कब हुई थी? सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन के बाद। उससे पहले कहानी जो थी वो नहीं थी, ठीक है, मतलब कि उससे पहले कहानी की रचना नहीं की जाती थी। कहानी या आख्यायिका हमारे देश के लिए नई चीज़ नहीं है। हमारे पुराणों में भी शिक्षा, नीति एवं हास्य प्रधान अनेक कहानियाँ उपलब्ध हैं। मतलब कि हम अगर अपने पुराणों को देखें तो उसमें भी बहुत सारी कहानियाँ मिलती हैं जो शिक्षा, नीति तथा हास्य से संबंधित होती हैं, ठीक है, जिससे हमको कुछ शिक्षा मिले, जिससे हमें कुछ नीतियों का पता चले एंड हास्य प्रधान मतलब कि जिसमें कुछ मजाक भी हो, तो ऐसी कहानियाँ हमको देखने को मिलती है अपने पुराणों में भी, ठीक है। किंतु आधुनिक साहित्य कहानियों का उद्देश्य और शिल्प उनसे भिन्न है। लेकिन जो आधुनिक साहित्य है उनकी कहानियों का उद्देश्य तथा शिल्प, मतलब कि उन कहानियों का मोटिव एंड उनको बनाने का तरीका यानी कि शिल्प थोड़ा भिन्न है, ठीक है। आधुनिक कहानी जीवन के किसी मार्मिक तथ्य को नाटकीय प्रभाव के साथ व्यक्त करने वाली अपने में पूर्ण एक कलात्मक गद्य विधा है। मतलब कि आधुनिक कहानी जो है वो एक ऐसी कलात्मक गद्य विधा है जिसमें हम अपने जीवन के किसी भी क्षेत्र की मार्मिक घटना को, किसी भी मार्मिक तथ्य को नाटकीय प्रभाव के साथ व्यक्त करते हैं, ठीक है, जो पाठक को अपनी यथार्थपरता तथा मनोवैज्ञानिकता के कारण निश्चित रूप से प्रभावित करती है। hindi कहानी के विकास में प्रेमचंद का महत्वपूर्ण योगदान है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये कि hindi gadhya में जो कहानियाँ हैं उनके विकास में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका है? प्रेमचंद का, ठीक है। प्रेमचंदोत्तर या छायावादोत्तर युग में जैनेन्द्र अज्ञेय, इलाचंद्र, जोशी पाल, जोशी यशपाल, उपेंद्रनाथ अश्क, कमलेश्वर, राजेंद्र यादव, अमरकांत ऐसे बहुत सारे लेखक हुए हैं जिन्होंने कहानियों की रचना की है एंड उनकी कहानियाँ बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुई, फेमस हुई, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका रेखा चित्र। तो ये रेखा चित्र क्या होता है? रेखा चित्र को देखें तो रेखा चित्र का इंग्लिश में मतलब होता है स्केच, ठीक है। एंड रेखा चित्र जो है, जैसे स्केच में रेखाओं के माध्यम से किसी वस्तु या व्यक्ति का चित्र प्रस्तुत किया जाता है। जैसे आप कोई भी स्केच बनाते हो उसमें आप किसी भी व्यक्ति की या वस्तु की पेंटिंग बनाते हैं, ड्राइंग बनाते हैं, ठीक है। उसी तरीके से hindi में जो रेखा चित्र है उसमें भी क्या किया जाता है, किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में, उसके व्यक्तित्व के बारे में लिखा जाता है, ठीक है। शब्द रेखाओं के माध्यम से किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को उसके समग्र रूप में पाठकों के सम्मुख प्रस्तुत किया जाता है, इसको बोलते हैं रेखा चित्र। किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को लिखा जाता है किसमें? और रेखा चित्र में। hindi में रेखा चित्रों का आविर्भाव बीसवीं सदी के तीसरे दशक में हुआ, ठीक है। आ, hindi में जो रेखा चित्र है उसका आविर्भाव कब हुआ था? बीसवीं सदी के तीसरे दशक में। कब हुआ था? बीसवीं सदी के तीसरे दशक में, ठीक है। hindi प्रथम रेखा चित्र कौन सा है? तो hindi का पहला जो रेखा चित्र है वो कौन सा है? hindi में रेखा चित्र सृजन का श्रेय पद्म सिंह शर्मा कमलेश को जाता है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब आप रेखा चित्र के बारे में लिखेंगे तो आपको बताना होगा कि hindi में रेखा चित्र के सृजन का श्रेय पद्म सिंह शर्मा कमलेश को जाता है। इन्होंने रेखा चित्र को शुरू किया था, सबसे पहले इन्होंने ही रेखा चित्र लिखा था, इसी कारण इनको रेखा चित्र का जन्मदाता भी कहा जाता है, मतलब कि फादर ऑफ स्केचिंग अगर इंग्लिश में बोले तो, ठीक है। इनके रेखा चित्रों का संकलन पद्म पराग है, जिसे hindi का प्रथम रेखा चित्र माना जाता है, ठीक है।
सबसे पहला रेखा चित्र किसे माना जाता है? पद्म पराग को, ठीक है। पद्म पराग एक रेखा चित्र का गद्य है जिसमें पद्म सिंह शर्मा कमलेश के सभी रेखा चित्रों को इंक्लूड किया गया है, ठीक है। एंड पद्म सिंह शर्मा कमलेश को पहला रेखा चित्रकार माना जाता है। इन्होंने व्यक्ति चरित्रांकन में दक्षता प्रदर्शित किया, मतलब कि इन्होंने बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से व्यक्ति के चरित्र का मूल्यांकन किया है, व्यक्ति के चरित्र का बखान किया है अपने रेखा चित्रों में, ठीक है। बनारसी दास चतुर्वेदी ने उनके अकबर पर लिखे गए रेखा चित्र को प्रथम रेखा चित्र माना है। जो बनारसी दास चतुर्वेदी थे वो मानते हैं कि उन्होंने अकबर पर जो लेखा चित्र लिखा था, मतलब कि अकबर के बारे में उन्होंने जो रेखा चित्र लिखा था वो सबसे पहला रेखा चित्र उनका माना जाता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए hindi के प्रमुख रेखा चित्रकार कौन कौन है। तो hindi के जो प्रमुख रेखा चित्रकार है वो है भारतेंदु युग में रेखा चित्र। सबसे पहले हम जानेंगे भारतेंदु युग में कौन कौन से रेखा चित्रकार हुए हैं, ठीक है। गद्य की प्राय प्रत्येक विधा का प्रारंभ भारतेंदु युग में ही हुआ है। गद्य की जितनी भी विधाएं हैं वो सारी भारतेंदु युग से ही शुरू हुई थी, इसीलिए भारतेंदु युग का नाम सबसे पहले आता है। रेखा चित्र की स्वतंत्र स्थापना इस युग में नहीं हो पाई थी, किंतु भारतेंदु के चरित्र प्रधान निबंधों में रेखा चित्र दृष्टि को दृष्टिगोचर होते हैं। इसका मतलब ये है कि हालांकि भारतेंदु युग में रेखा चित्र की कम्प्लीटली इस्टेब्लिशमेंट नहीं हुई हो पाई थी, ठीक है। रेखा चित्र की स्वतंत्र स्थापना भारतेंदु युग में नहीं हो पाई थी, लेकिन जब हम भारतेंदु के चरित्र प्रधान निबंधों के बारे में पढ़ते हैं, मतलब कि भारतेंदु के ऐसे निबंधों के बारे में पढ़ते हैं जिसमें उन्होंने किसी व्यक्ति के चरित्र के बारे में लिखा है, तो उसमें हमको रेखा चित्र का कुछ एसेंस मिलता है देखने को, ठीक है। मतलब कि रेखा चित्र उसमें हमें दिखाई देता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र स्वतंत्र रेखा चित्र नहीं लिखे, मतलब कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने स्वतंत्र रेखा चित्र नहीं लिखे हैं। प्रताप नारायण मिश्र ने आत्माभिव्यंजनात्मक लेखों में रेखा चित्र के तत्व उनके देखे जाते हैं, ठीक है। तो प्रताप नारायण मिश्र ने कैसे रेखा चित्र लिखे हैं? आत्माभिव्यंजनात्मक, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने रेखा चित्र नहीं लिखे हैं, लेकिन उनकी कुछ रचनाएं हैं जो कि चरित्र प्रधान रचनाएं हैं, मतलब कि जिनमें उन्होंने किसी के चरित्र के बारे में बताया है, तो उसमें रेखा चित्र उनका दृष्टिगोचर हो जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, पंडित बालकृष्ण भट्ट, बाल मुकुंद गुप्त, दोनों की रचनाओं में रेखा चित्र के तत्व उपलब्ध होते हैं।
तो ये भारतेंदु युग के कुछ लेखक हैं, ठीक है, इनके नाम आपको पता होने चाहिए। जब आप रेखा चित्र का विकास बताएंगे तो उसमें आपको इनके नाम बताने होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए द्विवेदी युग के रेखा चित्र। अब द्विवेदी युग के रेखा चित्र क्या थे? द्विवेदी युग में भी रेखा चित्र का स्वतंत्र विधा के रूप में विकास नहीं हुआ था, ठीक है। अगर हम द्विवेदी युग की बात करें तो उसमें रेखा चित्र का स्वतंत्र विधा के रूप में विकास नहीं हुआ था। मात्र कुछ लेखकों के चरित्र लेखन में रेखा चित्र का आभास मिलता है, ठीक है। मतलब द्विवेदी युग में भी बहुत कम ऐसे लेखक हुए हैं जिनकी रचनाओं में, जिनके लेखन में रेखा चित्र का आभास मिलता है, ठीक है। द्विवेदी युग में भी रेखा चित्र का स्वतंत्र विधा के रूप में विकास नहीं हुआ था। पद्म सिंह शर्मा कमलेश जो थे उन्होंने इस युग में चरित्रांकन कला में दक्षता प्रदर्शित की। तो ये जो रेखा चित्रकार के प्रथम रेखा चित्रकार माने जाते हैं पद्म सिंह शर्मा कमलेश, ये द्विवेदी युग में ही हुए थे एंड इन्होंने इस युग में चरित्रांकन कला में दक्षता प्रदर्शित की। इनके रेखा चित्रों का संकलन पद्म पराग में मिलता है, ठीक है, जैसा अभी हमने पढ़ा। एंड पद्म पराग को सबसे पहला रेखा चित्रकार संकलन माना जाता है, सबसे पहला रेखा चित्र माना जाता है पद्म पराग को, ठीक है। कमलेश में कला का वह रूप नहीं पाया जाता है जो आज के रेखा चित्रों में उपलब्ध है, फिर भी कमलेश के अनुगामी आधुनिक रेखा चित्रकार है। मतलब कि कमलेश में हालांकि इतने ज़्यादा जो उनके रेखा चित्र थे उसमें वो रूप नहीं मिलता जो आज के आधुनिक रेखा चित्र में मिलता है, लेकिन फिर भी कमलेश को पहला रेखा चित्रकार माना जाता है, ठीक है। श्री राम शर्मा सन 1936 ईस्वी तक hindi रेखा चित्रों का प्रकाशन पत्र पत्रिकाओं में होता था, क्योंकि रेखा चित्र की स्वतंत्र विधा का विकास द्विवेदी युग तथा छायावादी युग के संधिकाल में हुआ। ये देखिए आ गया है कि रेखा चित्र की स्वतंत्र विधा का विकास कब हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में। स्वतंत्र रेखा चित्र जो है उसका विकास द्विवेदी युग तथा छायावाद युग के संधिकाल में हुआ था। मतलब कि जब द्विवेदी युग और छायावादी युग का संधिकाल था उसमें इसका विकास हुआ, ठीक है। श्री राम शर्मा का सर्वप्रथम रेखा चित्र संग्रह बोलती प्रतिमा सन 1927 में प्रकाशित हुआ। अब देखिए श्री राम शर्मा जो थे उन्होंने भी रेखा चित्र संग्रह लिखा। उनके रेखा चित्र संग्रह का नाम था बोलती प्रतिमा, ठीक है, जो कि 1927 में प्रकाशित यानी कि पब्लिश हुआ था। बोलती प्रतिमा hindi का बहुचर्चित रेखा चित्र है, मतलब कि बहुत ज़्यादा चर्चा की गई इस रेखा चित्र की, काफ़ी फेमस हुआ ये। इन रेखा चित्रों में शर्मा ने ग्रामीण अंचल मतलब कि ग्रामीण क्षेत्र की समस्याओं, परिवेशों तथा श्रेष्ठताओं का सजीव चित्रण किया है। मतलब कि ये बताया है कि गांव में कैसा परिवेश होता है, गांव की क्या क्या विशेषताएं हैं। तो उन्होंने अपने इस रेखा चित्र में किसके बारे में बताया है, ग्रामीण विशेषता के बारे में।
इसके अतिरिक्त श्री राम शर्मा ने जंगल के जीव प्राणों का सौदा तथा वो जीते कैसे आदि संकलन भी प्रकाशित किए हैं। श्री राम शर्मा का नाम काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इसलिए आप जो श्री राम शर्मा है उनके रेखा चित्र संग्रह के नामों को भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। एंड आपको ये पता चल गया कि रेखा चित्र का विकास कब हुआ था, द्विवेदी युग और छायावादी युग के संधि काल में हुआ था। ये बात भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है बनारसी दास चतुर्वेदी। hindi रेखा चित्र विधा को समृद्ध बनाने में बनारसी दास का विशेष योगदान रहा है, ठीक है। सन 1919 में बनारसी दास का पहला रेखा चित्र आया था औरंगजेब, ठीक है। इसमें उन्होंने औरंगजेब के बारे में लिखा था, उनके रेखा चित्र को उन्होंने काफ़ी अच्छे से डिस्क्राइब किया था कि उनका व्यक्तित्व कैसा था औरंगजेब का, ठीक है। तो रेखा चित्र जो बनारसी दास चतुर्वेदी ने लिखा था उसका नाम था औरंगजेब, ठीक है। मर्यादा नाम के संकलन में इसको प्रकाशित किया गया। उनके प्रारंभिक रेखा चित्र हमारे साथी तथा प्रकृति के प्रांगण में नामक पुस्तकों में संग्रहित है, ठीक है। तो ये बता है कि उनके जो शुरुआती रेखा चित्र थे वो साथी तथा प्रकृति के प्रांगण इन पुस्तकों में उन्होंने संग्रहित किए, ठीक है। अपने जीवन में अनेक अनूठे रेखा चित्र hindi साहित्य को उन्होंने प्रदान किए। नेक्स्ट राम वृक्ष बेनीपुरी, इनका नाम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। hindi रेखा चित्र के साहित्य भंडार को समृद्ध करने वाले राम वृक्ष बेनीपुरी का अपूर्व योगदान है, मतलब कि इनका बहुत योगदान रहा है। बेनीपुरी का प्रतीकात्मक तथा रूपात्मक रेखा चित्र लिखने में विशेष महत्व है, ठीक है। इनकी भाषा सरल है, सरसता है इनकी भाषा में, अभिव्यक्ति कौशल मतलब कि अच्छे से ये अभिव्यक्त करते हैं किसी भी चीज़ को, तथा सहजता का गुण है। इनके रेखा चित्र जो है वो कौन कौन से है, लाल तारा, माटी की मूर्तें, गेहूं और गुलाब, मील का पत्थर, ये सब, ठीक है। तो ये जितने भी लेखक हैं इनका आपको सारा नहीं करना, इनके बस आप दो दो याद कर लीजिएगा, इनकी दो दो रेखा चित्र रचनाएं याद कर लीजिएगा जी, जितने भी लेखक मैंने आपको बताए हैं। एंड ये याद रख लीजिएगा कि कौन से लेखक भारतेंदु युग में हुए, कौन से लेखक द्विवेदी युग में हुए एंड कौन से छायावादी युग में हुए। तो चलिए छायावाद युग के रेखा चित्रकारों को देख लेते हैं। श्री राम शर्मा, श्री राम शर्मा के रेखा चित्रों का प्रकाशन छायावाद युग में हुआ। चित्रकार साहित्य की रचयिता के रूप में इनको ख्याति मिली, इनको चित्रकार साहित्य का रचयिता माना जाता है, ठीक है। इन्हों इनके जो रेखा चित्र हैं उसमें मानव के साथ साथ जंगली प्राणियों के जीवन का भी इन्होंने चित्रण किया है, ठीक है। उसके बाद इनका महादेवी वर्मा का जो रेखा चित्र है ये भी, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। hindi रेखा चित्र लेखकों में महादेवी वर्मा सर्वश्रेष्ठ रेखा चित्र लेखिका है। उनके रेखा चित्रों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो साक्षात छाया चित्र का अवलोकन कर रहे हो, मतलब कि साक्षात उस इंसान को ही हम समझ गए हो, देख गए हो, ठीक है। उनका रेखा चित्र बहुत ही रियलिस्टिक लगता है जब हम पढ़ते हैं तो, क्योंकि उनमें फोटोग्राफी का सौंदर्य समाविष्ट है। महादेवी वर्मा के कुछ प्रमुख रेखा चित्र देखो, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी तथा मेरा परिवार, ये इनके कुछ महत्वपूर्ण रेखा चित्र संग्रह है। तो ये आप ज़रूर याद कर लीजिएगा, महादेवी वर्मा का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद छायावादोत्तर युग। छायावादोत्तर युग का मतलब है छायावादी काल के बाद में ये युग आया था। इसमें कौन कौन से रेखा चित्रकार हुए? इसमें बहुत सारे रेखा चित्रकार हुए, जैसे कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, इनके रेखा चित्र थे भूले हुए चेहरे, नई पीढ़ी के विचार, जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, ठीक है। इनमें से एक दो आप याद कर लीजिएगा। ऐसे राहुल सांकृत्यायन भी छायावादोत्तर रेखा चित्रकार थे। प्रकाश गुप्त, इनका सबका आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। नेक्स्ट है एकांकी। एकांकी में आपका क्या है? एकांकी का मतलब क्या होता है? एक अंक। एक अंक वाले जो नाटक होते हैं उनको एकांकी कहते हैं। अंग्रेजी के वन एक्ट प्ले शब्द से ये लिया गया है, ठीक है। hindi में एकांकी नाटक एंड इंग्लिश में वन एक्ट प्ले। अच्छा, एकांकी नाटक तथा एकांकी दोनों ही एक समान है एंड अगर हम दोनों को समझे तो दोनों का मतलब सेम ही होता है, चाहे आप एकांकी बोल दीजिए चाहे आप एकांकी नाटक बोल दीजिए, ठीक है। पश्चिम में एकांकी बीसवीं शताब्दी में विशेषतः प्रथम महायुद्ध के बाद अत्यंत प्रचलित और लोकप्रिय हुआ। hindi और अन्य भारतीय भाषाओं में उसका व्यापक प्रचलन इस शताब्दी के चौथे दशक में हुआ था, ठीक है। मतलब कि इसका प्रचलन कब हुआ? चौथे दशक में हुआ था, ठीक है, इस शताब्दी के चौथे दशक में। एंड पश्चिम में एकांकी सबसे पहले बीसवीं शताब्दी में आई थी, ठीक है। हिंदी साहित्य के इतिहासकार एकांकी का प्रारंभ भारतेंदु युग से मानते हैं। जो इतिहासकार है हिंदी साहित्य के, वो मानते हैं कि एकांकी का प्रारंभ जो है वो भारतेंदु युग से हुआ है। प्रसाद के एक घूंट से दूसरा चरण, भुवनेश्वर प्रसाद के कारवां से तीसरा तथा डॉक्टर रामकुमार वर्मा के रेशमी टाई संकलन से चौथे चरण की शुरुआत कही गई है, ठीक है। तो ये माना जाता है कि एकांकी जो है उसका विकास कई चरण, चरणों में हुआ है, मतलब कि कई स्टेप्स में हुआ है। तो ये भी इतना खास इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आपको ये बताना चाहिए कि एकांकी जो है उसका मतलब क्या होता है एंड ये कब आई थी, ठीक है। एंड एकांकी का जो विकास है वो चार चरणों में हुआ है, ठीक है।
तो सबसे पहले इसका विकास हुआ है भारतेंदु युग से। उसके बाद इसके दूसरे चरण का विकास हुआ है प्रसाद के एक घूंट नामक रचना से, ठीक है। उसके बाद भुवनेश्वर प्रसाद जो थे उन्होंने कारवा नाम की रचना लिखी थी, एकांकी लिखी थी, उससे एकांकी के तीसरे चरण का विकास हुआ। एंड डॉक्टर रामकुमार वर्मा का जो एकांकी नाटक था रेशमी टाई, इससे चौथे चरण की शुरुआत हुई, ठीक है। बस इतना याद रखना है आपको। उसके बाद और तो इसमें कुछ खास इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका निबंध। निबंध जो है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, नी प्लस बंध, ठीक है, जिसका मतलब होता है अच्छी तरह बंधी हुई परिमार्जित रचना, ठीक है। तो निबंध दो शब्दों से मिलकर बना है, नी प्लस बंध, मतलब कि ऐसी रचना जिसमें शब्दों को ऐसे बांध कर लिखा जाए कि उसका मतलब अच्छे से स्पष्ट हो जाए, ठीक है। इंग्लिश में इसको ऐसे बोलते हैं, ठीक है। एंड अंग्रेज़ी में इसका अर्थ है प्रयत्न, प्रयोग तथा परीक्षण। ऐसे कि अगर आप मीनिंग देखेंगे तो उसका मतलब होता है प्रयत्न, प्रयोग, प्रशिक्षण, आई मीन परीक्षण, ठीक है। इसका मतलब है किसी विषय का भली भांति प्रतिपादन करना, परीक्षण करना, उसी को निबंध कहा जाता है। बाबू गुलाब राय के अनुसार निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता आदि से किया जाता है, ठीक है। इतनी बड़ी डेफिनेशन आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आप सिंपल सा बता दीजिएगा कि निबंध जो है वो ऐसी रचना होती है जिसमें हम किसी चीज़ पर अच्छे से रिसर्च करके, किसी चीज़ पर अच्छे से आ, खोज करके लिखते हैं, क्योंकि निबंध में आप सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं कि उस चीज़ का उद्भव कैसे हुआ, विकास कैसे हुआ, सारी चीज़ें लिखते हैं। सपोज़ आप निबंध लिख रहे हैं वृक्षों के ऊपर, तो आप इसमें सभी चीज़ों का ऐड करेंगे कि वृक्ष कितने प्रकार के होते हैं, जो वृक्ष हैं उनसे हमें क्या क्या लाभ मिलता है। तो इसमें हम सारी चीज़ों को अच्छे से प्रयोग करके लिखते हैं, ठीक है। तो आप बता सकते हैं। एंड निबंध जो है इसमें संबद्धता होनी चाहिए, मतलब कि रिलेटेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको निबंध दिया जाए वृक्षों के ऊपर लिखने के लिए एंड आप निबंध में लिख दें नदियों के बारे में, ठीक है। तो रिलेटेबल होना चाहिए, संबंधित होना चाहिए, बस सजीवता होनी चाहिए इसमें, ऐसा लगे कि हम वो चीज़ जो है वो अच्छे से समझ पा रहे हैं, तो उसमें सजीवता का गुण होना चाहिए। अच्छा, डॉक्टर लक्ष्मी नारायण वार्ष्णेय निबंध एक से तात्पर्य सच्चे साहित्यिक निबंधों से है जिनमें लेखक अपने आप को प्रकट करता है, विषयों को नहीं, विषय तो केवल बहाना मात्र होता है। मतलब कि डॉक्टर लक्ष्मी नारायण जो थे उन्होंने निबंध लिखा था एंड उनका निबंध भी काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हुआ, ठीक है। उसमें उन्होंने अपने निबंध में अपने आप को प्रकट किया, ठीक है। विषयों को उन्होंने ज़्यादा इंक्लूड नहीं किया था। खैर ये इतना खास नहीं है। नेक्स्ट देखें, निबंध गद्य की सर्वोत्तम विधा है। निबंध को गद्य की सर्वोत्तम विधा माना जाता है, ठीक है। गद्यम कवीनाम निकषम वदंती, संस्कृत की ये जो प्रसिद्ध लाइन है, ठीक है, इसके बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है ये, नोट कर लीजिएगा इसको। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे उन्होंने कहा था यदि गद्य कवियों की कसौटी है, मतलब कि अगर गद्य कवियों की पहचान है तो निबंध जो है वो गद्य की पहचान है। कसौटी का मतलब पहचान ले सकते हैं आप एक तरीके से, ठीक है। निबंध आ, किसी व्यक्ति की अगर आपको रचनात्मक क्षमता देखनी है, ठीक है, तो वो आप निबंध से देख सकते हो, उससे निबंध लिखवा कर, ठीक है। निबंध जो है इससे क्या पता चलता है व्यक्ति की रचनात्मक क्षमता तथा प्रतिभा। उसके बाद निबंध का अभिप्राय है किसी एक वस्तु को सम्यक रूप से बांधना, मतलब कि किसी एक वस्तु को अच्छे से बांधना या फिर किसी विशेष शब्दों को आपस में बांधना कि उसका अर्थ अच्छे से स्पष्ट हो पाए, ठीक है। अर्थात निबंध वह रचना है जिसमें किसी विशिष्ट विषय से संबंधित तर्क संगत विचार परस्पर गूंथे हुए हो। मतलब कि निबंध ऐसी रचना है जिसमें किसी विषय से संबंधित विचारों को तर्क संगत रूप से आपस में जोड़कर लिखा जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका संस्मरण, ठीक है। संस्मरण ऐसा गद्य का प्रकार है जिसमें हम किसी व्यक्ति की स्मृति के आधार पर कोई चीज़ लिखते हैं, ठीक है। स्मृति यानी कि यादों के आधार पर किसी विषय पर तथा किसी व्यक्ति पर लिखित आलेख संस्मरण कहलाता है। आपके पास कोई वस्तु हो एंड आप उसकी याद में कोई आलेख लिखे, उसको भी संस्मरण बोल सकते हैं। इसी तरीके से किसी व्यक्ति की याद में या किसी व्यक्ति की स्मृति में आप जो लिखते हैं उसको भी संस्मरण बोल सकते हैं। मतलब कि संस्मरण स्मृति पर लिखा जाता है, स्मृति आधारित होता है। यात्रा साहित्य भी इसके अंतर्गत आता है, यात्रा वृत्तांत भी संस्मरण के अंतर्गत आप एक तरीके से लिख सकते हैं। संस्मरण को साहित्यिक निबंध की एक प्रवृत्ति भी माना जा सकता है। ऐसी रचनाओं को संस्मरणात्मक निबंध भी कहा जा सकता है, ठीक है। तो ये देखिए संस्मरण लेखन का विकास कैसे हुआ। हिंदी साहित्य में वास्तविक संस्मरण लेखन कार्य द्विवेदी युग से शुरू हुआ था। कब से शुरू हुआ था? ये द्विवेदी युग से, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। द्विवेदी की प्रेरणा से सरस्वती में अनेक संस्मरण प्रकाशित हुए।
इन जीवन परिचयों या संस्मरणों में लेखक की आत्मानुभूति की प्रधानता रही है, ठीक है। अच्छा, उन्हें मात्र जीवन व्रत नहीं कहा जा सकता, इसलिए उन्हें जीवनी साहित्य न कहकर संस्मरण कहना उचित होता है। अब कुछ लोग बोलते हैं कि क्योंकि संस्मरण को भी यादों के आधार पर लिखा जाता है किसी व्यक्ति की, तो उसको जीवनी भी तो कहा जा सकता है, लेकिन जीवनी में एंड संस्मरण में डिफरेंस होता है, ठीक है, इसीलिए संस्मरण को जीवनी साहित्य नहीं कहा जा सकता, ठीक है। अब ये नेक्स्ट देखिए, प्रमुख संस्मरण लेखन कौन करता है? प्रमुख संस्मरण लेखक। संस्मरण साहित्य को समृद्ध बनाने में अनेक संस्मरणकारों का योगदान मिला है, जिनमें प्रमुख संस्मरण लेखन कौन कौन है? स्वामी सत्यदेव पुरीषपाठक, ठीक है, एंड महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा का सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है, तो आप इनका याद कर लीजिएगा। एंड हेमचंद्र जोशी, इन सब ने संस्मरण लिखा था, ठीक है। अच्छा, महादेवी वर्मा के संस्मरण हिंदी संस्मरण साहित्य की अक्षय निधि है, मतलब कि बहुत ही इम्पोर्टेंट विरासत आप बोल सकते हैं हिंदी साहित्य की, ठीक है। उनके संस्मरणों का संग्रह अतीत के चलचित्र उन्नीस सौ इकतालीस में प्रकाशित हुआ था। महादेवी वर्मा के सबसे फेमस जो संस्मरण है वो क्या है? अतीत के चलचित्र, ठीक है। अच्छा, एंड इसमें और तो कुछ खास है नहीं, ये यही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप अपने एग्ज़ाम से पहले अगर ये कर कर जाएंगे तो अच्छे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं व्यंग्य। ये नेक्स्ट है आपके हिंदी साहित्य की गद्य रचना में सबसे लास्ट है ये। तो चलिए जानते हैं ये क्या होता है। व्यंग्य साहित्य की एक विधा है जिसमें उपहास या मजाक के, करके किसी चीज़ की आलोचना की जाती है, ठीक है। जब आप मजाक करके, जब आप उपहास करके किसी चीज़ की आलोचना करते हैं, किसी चीज़ पर ताना मारते हैं, तो उसको व्यंग्य बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये एक तरीके का आलोचनात्मक लेखन ही आप बोल सकते हैं। यूरोप में डिवाइन कॉमेडी, दांते की लैटिन में लिखी किताब को मध्यकालीन व्यंग्य का महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है। आपने डिवाइन कॉमेडी ये जो बुक थी इसके बारे में हिस्ट्री में पढ़ा होगा, मिडिवल हिस्ट्री में, ठीक है। तो ये लैटिन में लिखी थी उन्होंने, दांते ने, एंड इसको मध्यकालीन समय की सबसे पहली एंड सबसे इम्पोर्टेंट व्यंग्य की किताब मानी जाती है, माना जाता है, ठीक है। जिसमें तत्कालीन व्यवस्था का मजाक उड़ाया गया था। व्यंग्य को मुहावरे में व्यंग्य बाण कहा गया है। एंड हिंदी में हरिशंकर परसाई और श्रीलाल शुक्ल इस विधा के प्रमुख हस्ताक्षर हैं। तो व्यंग्य विधा में से ज़्यादा पूछा नहीं जाता, बहुत छोटा सा टॉपिक है ये। एंड वो हमारे देश में कौन कौन से प्रमुख प्रसिद्ध व्यंग्यकार हुए हैं, तो दो लोग फेमस है, हरिशंकर परसाई एंड श्रीलाल शुक्ल, ठीक है। तो बस ये आपकी फर्स्ट यूनिट का कंप्लीट टॉपिक था। इससे बाहर फर्स्ट यूनिट में से कुछ नहीं आएगा तो आप ये अच्छे से करके चले जाइएगा। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much.